हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने iPhone में जो कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन होती है उसमें से सारे कॉन्टैक्ट कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं और उसे as a VCF file save कर सकते हैं। आप देख रहे हैं Techie Prashant, तो चलिए देखते हैं।
दोस्तों अब हम देखते हैं कि iPhone में आप ऑल कॉन्टैक्ट कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपको ओपन करनी है कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अलग-अलग कॉन्टैक्ट्स के मैंने ग्रुप बनाए, for example friends, group A, कोई भी, और ऑल आई क्लाउड, इसमें मेरे सारे कॉन्टैक्ट्स हैं। तो जो भी कॉन्टैक्ट्स आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल ऑल आई क्लाउड या तो फिर फ्रेंड्स, उसके ऊपर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा एक्सपोर्ट। फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे ऑल आई क्लाउड करना है तो यहाँ पे मैं टैप कर लूँगा और यहाँ पे एक्सपोर्ट टैप करूँगा। अभी मैं डेमो के लिए यहाँ पे ग्रुप ए कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने लॉन्ग प्रेस कर दिया और यहाँ पे टैप किया एक्सपोर्ट। तो जैसे ही मैं एक्सपोर्ट करूँगा तो जो ग्रुप, वो ग्रुप के अंदर जितने भी कॉन्टैक्ट है उसे एक्सपोर्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। और यहाँ से आप फील्ड भी चूज़ कर सकते हैं, मतलब वो जो कॉन्टैक्ट है उसकी कितनी कितनी फील्ड्स आपको एक्सपोर्ट करनी है। For example first name, mobile, home, work वगैरह आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं दूसरा ऑप्शन चूज़ कर रहा हूँ, ऑल आई क्लाउड। तो जैसे यहाँ पे मैंने टैप किया और यहाँ पे मैं फील्ड्स में जा रहा हूँ तो यहाँ पे ज़्यादा फील्ड्स बता रहा है। मतलब आप जो भी कॉन्टैक्ट वगैरह को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उसमें जितनी जितनी फील्ड यूज़ की होगी उसके हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। तो जब भी आप एक्सपोर्ट करते हैं कॉन्टैक्ट तो आपको फॉर एग्जांपल सिर्फ फर्स्ट नेम, मिडल नेम ही रखना है, बाय डिफ़ॉल्ट फ़ोन नंबर आएगा। और यहाँ पे अगर आपने मोबाइल, होम अलग-अलग नंबर डाले तो वो भी एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो अपने हिसाब से यहाँ पे आप फील्ड चूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद आपको टैप करना होगा यहाँ पे, या तो आप डायरेक्टली एयरड्रॉप करके अपने दूसरे डिवाइस में ले सकते हैं, व्हाट्सएप में ले सकते हैं। ये जो कॉन्टैक्ट्स है वो as a V C F file save हो जाएगा। तो डायरेक्टली भी आप व्हाट्सएप के थ्रू किसी फॉर एग्जांपल कहीं और फ़ोन के अंदर आप इंपोर्ट करना चाहते हैं तो एक VCF File बन जाएगी और डायरेक्टली आप कर सकते हैं। या तो फिर अपने फ़ोन के अंदर एज ए बैकअप भी सेव टू फाइल्स करके रख सकते हैं। जनरली आई क्लाउड ऑन होगा तो ऑलरेडी क्लाउड में बैकअप होगा ही, लेकिन यहाँ पे मैं डेमो के लिए बता रहा हूँ। यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस कार्ड, यहाँ पे मैंने ऑन माय iPhone, यहाँ पे अलग ऑप्शन है, आप डायरेक्टली ड्राइव में भी स्टोर कर सकते हैं या तो फिर iPhone में भी स्टोर कर सकते हैं। सेव कर दिया तो ये जो मेरे सारे कॉन्टैक्ट्स है वो एक्सपोर्ट हो गए। अभी मैं फाइल्स एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पे जाके देख सकता हूँ कि यहाँ पे बता रहा है कि 1.5 एम बी, और इसे जब हम टैप करेंगे तो एज ए प्रीव्यू के लिए यहाँ पे जो है वो सारे कॉन्टैक्ट आपको नहीं दिखेंगे, थोड़े ही कॉन्टैक्ट दिखेंगे। तो अगर आपको कोई कॉन्टैक्ट्स वगैरह दूसरी एप्लीकेशन में यूज़ करना है या तो फिर दूसरे फ़ोन के अंदर, तो आप डायरेक्टली यहाँ से एक्सपोर्ट कर लीजिए जैसे मैंने बताया, और डायरेक्टली आप यहाँ से व्हाट्सअप या फिर कोई एयरड्रॉप वगैरह के थ्रू दूसरे कंप्यूटर वगैरह में ले लीजिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.